आरोपियों की सुन रही पुलिस, हमारी नहीं हो रही कोई सुनवाई। आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर SP को सौंपा ज्ञापन। मंगलवार को धौलपुर जिले के मनिया थाना इलाके के तिहैयापुरा गांव के लोग बड़ी संख्या में जिला पुलिस अधीक्षक कार्यालय पहुंचे, जहां SP को ज्ञापन सौंपकर मारपीट के मामले में पुलिस द्वारा कार्रवाई कराई जाने की मांग की। SP कार्यालय पहुंचे ग्रामीणों ने बताया कि अट्ठाईस जून को बघेल समाज के लोगों द्वारा उनके घरों पर हमला कर दिया था। हमले के दौरान आरोपियों ने लाठियों, सरियों से मारपीट की और फायरिंग का भी आरोप लगाया है। जिस मामले में दोनों पक्षों की ओर से मनिया थाने में रिपोर्ट भी दर्ज कराई गई है। ज्ञापन देने पहुंचे ग्रामीणों ने आरोप लगाया है कि पुलिस की ओर से उनके पक्ष के लोगों को हिरासत में ले लिया गया है, जबकि जिन लोगों ने हमला किया था उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई है। ग्रामीणों का आरोप है कि दूसरे पक्ष के लोग आपराधिक प्रवृत्ति के हैं, जिन पर पूर्व में भी अवैध हथियार बनाने का कारखाना पकड़ा गया था, जिसमें छोटे लाल और राम खिलाड़ी नाम के दो व्यक्तियों के खिलाफ कार्रवाई भी की गई थी। ग्रामीणों ने बताया कि आरोपी पक्ष के लोग अवैध हथियारों के बल पर प्रार्थी पक्ष के परिवार को गांव से भगाने पर तुले हुए हैं। उनका आरोप है कि प्रकरण में अनुसंधान अधिकारी द्वारा प्रार्थी के साथ कोई न्याय नहीं किया जा रहा है। SP को सौंपे गए ज्ञापन में ग्रामीणों ने मांग की है कि मामले में नामजद आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उन्हें गिरफ्तार किया जाए।
अपरा रहने वाला हूँ। बघेल समाज लड़ाई हुई है और उन्होंने हमारी मारपीट की है। उनकी पुलिस सुन रही है, हमारी पुलिस सुन नहीं रही, कोई कार्रवाई नहीं कर रही है।
अब क्या चाहते हैं आप?
हम ये चाहते हैं हमारी पुलिस कार्रवाई करे।
गांव तिहैयापुरा से है और ये मेरे गांव में झगड़ा हो गया था ठाकुर और बघेल समाज में। तो ठाकुरों की पुलिस सुन नहीं रही है, कार्रवाई नहीं कर रही है। आए दिन जो है लिप्त उसको भी और ना है उसको भी परेशान कर रही है और सुनवाई नहीं हो रही है बिल्कुल। बघेल समाज की पुलिस एक तरफा कार्रवाई कर रही है। हम चाहते हैं लोग सौ के करीब लोग आए हैं यहाँ और हम चाहते हैं कि कार्रवाई हो इसमें और न्याय संगत कार्रवाई हो, न्याय मिले दोनों पक्षों को।